एपिसोड में हम डिस्कस करने वाले हैं jp power stock के बारे में। तो सबसे पहले इस स्टॉक के अगर आप रिटर्न को देखेंगे कि टेक्निकली इस स्टॉक ने कितना रिटर्न दिया है, तो लगभग पिछले वन वीक में स्टॉक ने 20 परसेंट के आसपास का रिटर्न दिया है और मैं श्योर हूं कि बहुत सारे आप में से लोग हैं जो इस रिटर्न को मिस किया है। इस समय इस स्टॉक में आज जहां अपर सर्किट लगते हुए दिख रहा था, तो आज के ट्रेडिंग सेशन में इस स्टॉक में ट्रेडिंग होते हुए दिखा। आठ रुपया बीस पैसा का जो स्टॉक का ओपनिंग था, उसके बाद आठ रुपया पैंतालीस पैसा जो अपर सर्किट था उसको हिट किया। उसके बाद फिर से मार्केट में वोलेटिलिटी आई, स्टॉक अपर सर्किट को ब्रेक किया और उसके बाद लोअर सर्किट के आसपास के प्राइस तक भी सात रुपया सत्तर पैसा, यानी लोअर सर्किट सात रुपया पैंसठ पैसे के आसपास का था, उससे पांच पैसे ऊपर तक आया और वहां से फिर स्टॉक जो है जिस प्राइस पे प्रीवियस क्लोजिंग था आठ रुपया पांच पैसे के आसपास पे क्लोजिंग हुआ है। ओवरऑल वॉल्यूम ट्वेंटी करोड़ के आसपास का वॉल्यूम आज के ट्रेडिंग सेशन में इस स्टॉक के अंदर आते हुए दिखा है। डिलीवरी देखेंगे सिक्सटी सेवेंटी परसेंट के आसपास का कंटिन्यूअस डिलीवरी है। अगर आपने पिछले वीक का ट्वेंटी परसेंट के रिटर्न को मिस किया है तो मैं अभी भी आपको कह सकता हूं कि अगेन ये एक अपॉर्चुनिटी दे रही है इस स्टॉक को बाइंग करने का। फंडामेंटली बहुत ग्रेट कंपनी है, कंटिन्यूअस इंप्रूवमेंट होते हुए दिख रहा है, डोमेस्टिक इन्वेस्टर की अच्छी खासी होल्डिंग है, कंटिन्यूअस इसने अपने डेट को कम किया है। और क्या चाहिए किसी मल्टीबैगर स्टॉक के लिए, तो जितने भी पैरामीटर्स हैं सबको ये फिट होते हुए दिख रहा है। तो स्ट्रांगली रिकमेंडेशन रहेगा कि आठ रुपए के प्राइस पे इस स्टॉक को स्ट्रांगली बाइंग करे और डरने की कुछ भी बात नहीं है। स्टॉप लॉस इस स्टॉक में छह रुपया पचास पैसे सात रुपये के आसपास के स्टॉप लॉस को फॉलो करे और पहला टारगेट बारह रुपया और सेकेंड टारगेट बारह रुपया इज मतलब ट्वेल्व रुपीज और सेकेंड टारगेट इस स्टॉक में ट्वेंटी प्लस का श्योरली पहला टारगेट जो ट्वेल्व रुपीज का है with in two month surely दिखने।